Shut up and sit down.
जातिवाद की समस्या पर निबंध। गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, चातुर्यवर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः। अर्थात चार वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, गुण एवं कर्म के आधार पर मेरे द्वारा रचित है। भगवान बुद्ध और महावीर ने भी कहा है, मनुष्य जन्म से नहीं वरन कर्म से ब्राह्मण या शूद्र होता है। पहले ब्राह्मण का पुत्र व्यवसाय करता था तो वह वैश्य हो जाता था। सभी आपस में मिलजुल कर रहते थे, पर कुछ कट्टर जातिवादियों ने इसके मूल स्वरूप में परिवर्तन ला दिया। धीरे धीरे यह विभाजन कर्म के अनुसार न होकर जन्म के आधार पर होने लगा। शूद्र पुत्र को क्षत्रिय का कार्य करने की प्रवृत्ति रखने पर भी शूद्र का ही कार्य करना पड़ता था। जाति के बाहर विवाह करना या अन्य जाति वालों के साथ रहन सहन करना धर्म विरुद्ध घोषित कर दिया गया, जिससे समाज में भाईचारे का संबंध खत्म हो गया और जातिवादी झगड़े होने लगे। यहीं से जातिवाद की गलत परंपरा चल पड़ी। मध्यकालीन भारत में यह जातिवाद सुरसा की तरह मुंह फैलाए हुए था। जातिवाद देश के विकास में सबसे बड़ा बाधक है। इसके सहारे जहां एक ओर प्रतिभाहीन व्यक्ति ऊंचे ऊंचे पदों को सुशोभित कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर प्रतिभावान दर दर की ठोकरें खाते फिरते हैं। इससे राष्ट्रीय क्षमता का ह्रास होता है। देश अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में पिछड़ जाता है। सामाजिक एकता के स्थान पर समाज खंड खंड हो जाता है। देश की आज़ादी खतरे में पड़ जाती है। राष्ट्रकवि दिनकर ने जाति व्यवस्था पर कटाक्ष करते हुए लिखा है, जाति जाति रटते जिनकी पूंजी केवल पाखंड, मैं क्या जानूं जाति, जाति है ये मेरे भुजदंड। भारत को सुखी और शक्तिशाली राष्ट्र बनाने के लिए जातिवाद का समूल विनाश आवश्यक है। इसके लिए चलचित्र, साहित्य, प्रेस, अखबार, टेलीविजन आदि प्रचार साधनों के द्वारा जाति विरोधी प्रचार करना आवश्यक है।
अंतरजातीय विवाहों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। सरकार द्वारा अस्पृश्यता एवं छुआछूत को राष्ट्रीय अपराध घोषित किया जाना चाहिए। अगर सरकारी नीति ऐसी है भी तो व्यवहार में यह कहीं दिखता नहीं है, बल्कि सरकार में शामिल नेता जातिवाद को और प्रश्रय देते हैं। वे जातिवाद को अपनी राजनीतिक सफलता के लिए हथकंडा बनाते हैं। अभी वर्तमान में जो स्थिति है, उसे तो यही मालूम पड़ता है कि भारत से जातिवाद कभी विदा नहीं हो सकता। अभी भी बहुत से ऐसे मंदिर हैं जहां हरिजनों का प्रवेश वर्जित है। बहुत सी ऐसी जातियां हैं जिसकी छाया से भी उच्च वर्ग के लोग परहेज करते हैं। आज के परिवेश में वे नेता कितने निर्लज्ज है जो जातीय सम्मेलन आयोजित करते हैं। इसके समापन के लिए सभी राजनीतिक दलों, समाज सुधारकों, धार्मिक संस्थाओं एवं स्वयंसेवी एवं सामाजिक संस्थाओं को कारगर प्रयास करना चाहिए। राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद, महात्मा गांधी, विनोबा भावे के बताए मार्ग पर चलकर ही इस लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। आम चुनावों में नेताओं द्वारा जात पात का नारा दिया जाता है। सरकार को इसे कानूनी रूप से रोकना चाहिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में, भारत में जाति पाति प्राचीन काल में चाहे कितनी भी उपयोगी क्यों न रही हो, परंतु इस समय सब प्रकार की उन्नति के मार्ग में भारी बाधा और रुकावट बन रही है। हमें इसे जड़ से उखाड़कर अपनी सामाजिक रचना दूसरे ही ढंग से करनी चाहिए। सारांशतः जातिवाद भारत के माथे पर कलंक है। इसे मिटाकर ही इस अखंड एवं शक्तिशाली भारत की कल्पना कर सकते हैं। सुमित्रा नंदन पंत की इन पंक्तियों से भी यही भाव उजागर होता है। भारत मस्तक का कलंक यह जाति पातियों में जब खंडित, जहां मनुष्य अस्पृश्य चरण रज, राष्ट्र रहे वह कैसे जीवित।